हम इस नई सरकार के विरोध में खड़े हैं और सबसे पहले हम माने मुख्वंतरी जी को धन्यवाद देना चाहते हैं कि लगतार नौ बार उनोंने शपत लेकर के इतिहास रचने काम के और नौ बार तो लिया ही मौदे लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया ऐसा अधुन नजारा हम लोगों ने नहीं देखा हमान ये दोनों सब्राज चौदरी जी डिप्टी सीम बने बड़ी खुशी है कि ये डिप्टी सीम बने इनका ब्यान हमने देखा कि भाजपा जो है इनकी माँ भाजपा पाटी जो है माँ लेकिन हम तो कहना चाहते हैं आड़े दीन आपकी माँ हुए औरिजिनल तो आप तो पहले हमारे दल में ही थे चलिए ठीक चलिए कोई बात रहे आप आश्विकार किजिए लेकि जनता तो इस बात को जानती है हमें खुशी है कि साथ वे दो डिप्टी सीम बने और विजेश सिराग जी डिप्टी सीम बने स्पीकर पत पे भी रह लिए नेता विरोधी दल भी रह लिए और दिप्टी सीम बी रह लिए इन्होंने भी तिहास रच दिया एक टम में तीन तीन पत इन्होंने भी पा लिए तो यह आप सोचे थे कि नहीं में जबाव अरे आपके दिमाग में आया था कि आप एक टम में एक टरम में फिकर भी दिप्टी सीम भी और नेता विरोधी दल भी आप बन गए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बधाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे लिए आदरनियत थे हैं और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आए हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्युत में काम करने का मौका मिला और हम लोगों को ने काम किया मिल करके इसमें कोई दो रहे नहीं आगे हम सारी बात को भी हम अपने आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे अब कई बार मानने मुख्मंती जी जो है इस बात को बोलते रहें कि तुम मेरा बेटा जैसा हो कई बार बोलते हैं और हम भी अपना मानते हैं अपने गाजियन मानते हैं और आप लोग भगवान राम की चर्चा करते हैं। हम आप सब के मन में तो राम हैं, लेकिन एक बार समझना पड़ेगा। हम तो नितीज जी को एक दश्रत, जो पिता हैं, उनके रूप में ऐसा गाजिन मानते हैं। कि भाई, कई बार, जो है, इन्हों ने, कई बार आप लोगों के सामने में भूलागा, आप तो यही करेगा, यही आगे बढ़ेगा। तो चलिए, नौजवाने लोग न आगे बढ़ेगा, आगे काम करेगा। लेकिन कई बार मजबूरिया रही होंगी इनकी, जैसे दश्रत की मजबूरी थी, राजा दश्रत की, कि राम को जो है बनवाश जो है भेज दिया गया। लेकिन उस बात को हम मानते हैं कि हम बनवास नहीं आए हैं बलकि हमको इन्होंने भेजा है जनता के बीच उनके सुख और दुख के भागिदार बढ़े पहले बार यह अपने से दूर किये वो भी क्या मजबूरिया रही हमको नहीं पता ना आपको पता किसी को नहीं पता क्या मजबूरिया रही लेकिन इन्होंने पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकल के आया क्या बात निकल के आया कि आप जो है एक्स्प्लेइन कर दीजे आपके उपर जो है मुकदमा है केस है जब दुबारा जब इन्हों ने अपनाने का काम किया तो इन्हों ने कहा कि इसा बीजेपी वाला सब पसाने का काम करता है E.D. और C.V.I. लगा देने का काम करता है देगे हम तो आपको इज़त देते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिन ही बात समझना पड़ेगा और डिहार की जन्ता ये जानना चाहती है कि कि आखिर ऐसा क्या कारण है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं ये तो सब Лю-Log जानना चाहता है सब Лю-Log की इच्छा आखिर क्या ऐसा हो गया कि आपको ये निटने लेना पड़ा 2020 का हम लोग चुनाओ जीट करके आए मात्र बैमानी के बाद 12,000 का डिफरेंस ठापुरे महागण बंदर और NDA में आप क्यों छोर के आए आपने यही बोला था ना कि हम इंडिये इसी लिए छोर रहे हैं क्योंकि हमारे पार्टी को तोरा जा रहा है हमारे विधायकों को प्रलोबन दिया जा रहा है और आपने यह कहा था मर जाएंगे, मिठ जाएंगे तो आप कहते ही रहते हैं हमेशा लगतारी कहते रहते हैं उस पे उस पे हम नहीं जाएंगे लेकिन आपने तो यह कहा था कि भाई हम लोगों का एक ही लक्ष है, नपरधान मंतरी बनना है, नपिसी को मुक्ष मंतरी बनना है, देज भर के विपक्षो को गोल बंद करके जो ताना शा है उसको दुबारा नहीं आने देना है इसलिए न आप आए थे और आप जब गवड़र हाउस गए मुहदे मुख्यमंत्री जी जब आप बहार आए तो आपने बोला कि आपका मन नहीं लग रहा था आपने ये बोला कि मन नहीं लग रहा था मन नहीं है को हम लोग नाचने गाने के लिए थोड़ी है आपका मन लगाने के अलगए हम तो आपका साथ ना तेने के लिए थे कि जो काम आप बोलते थे हैं असमब इज फिर उसको हम लोग पने मुंकिम कर के दिखाने के अपकेuar आपने 2020 के चुनाओं में क्या कहा था जूट मत बुलिएगा देखिए हम आप लोग से उमर में छोटे अपने बाप के पास से लाएगा जेल से पैसा लाएगा नुक्री माटेगा और संबावर क्या बोले थे और हमने उस समय चुनाओं के दोरान रोजगार पर विशेश तूट पर हमने बोले था हमने साइटिफिक अधिन किया रिक्पदे हैं इतनी इतनी है उसको हम लोग जो है भर्दे का काम करेंगे हमको तो कि इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्ष में आगे हमको तो खुशी है कि उन सत्रा महिनों में जो देश में किसी सरकार ने नहीं किया उसको हमारी मागण बंदन सरकार ने कर देगा आप बताईए आप को याद होगा जब आप बीजेपी को धोखा देना चाह रह थे हम तो नहीं आना आप के साथ आना चाहते थे इस बात हम आपको कहे भी थे कि हम तो नहीं आना चाहते हैं मुक्मंत्री जी लेके देश भर के सभी नेताओं का दबाव है कि भाई एक बार दो हजार चौबिस के चुनाओं में हम लोग एक जुट हो जाएं और एक जुट को करके मोधी जी को हराने का काम करें तब हमने क्या का था मुक्ष्मांत्री जी याद है विजय जी है आप ही सामने है हम कहते हैं मुक्ष्मांत्री जी हम सरकार में नहीं आएंगे हम बाहर रह करके आपको समठत देंगे और आपके सरकार को कोई खत्रा नहीं होगा, आप चलाइए सरकार, निफिकल हो करके चलाइए, कि हम लोगों का भी लक्ष है, कि भाजपा को देश से भगाने का काम करें, उस सब्रदाइक सक्तियों को, जो विचार धारा है, जो समाज में जहर बोने का काम करती है, उसको हम ल नहीं चाहते हैं, कि दशरत तो नहीं चाहते थे, राम बनवाजा लगे इनके कई जरूर चाहती थी, कि राम जो है बनवाज चले जाएं, मुक्य मंत्री जी, आप अपको बेटा कहे हैं, हम चाहते हैं कि आप लंबी उमर रहिए, और जो सिल्सिला आपने चलाया था, उसको जरूर आगे चलाये, उसके हमारा समध्थर रहेगा, रोजगार बाटिये, नौकली बाटिये, जो घंदी मैदान से आपने ऐलान किया था, लेकिन के कई को भी पहचानी है, कौन-कौन के कई बेठा हुआ है आपके साथ, समराज च्वासरी ची पगड़ी पहनते हैं, फालतू है करना पहनते हैं, उतार दे का बात करते हैं, इस आपको फिर्म का सूटिंग चल रहा है, मोदे, अब बांज ये पगड़ी चलो हाँ मैदान में, आप खोलिये गाँ, अरे, हमको अगलत बात बात रहें, शुन लो या जाज बढ़ी, ऐंदे में आसे ये तो, आ इस अपाञ नो, सम्दी से भड़िये, आप जब बोलेगर, इदे से भिड़ी चलो हाँ हमें विश्वास है कि हमारे एक ओर चाचा विजिद्दर जी बेखे हैं, हमको जरूर लगता कि इन्होंने जरूर शलह दियोगी सब्राठ चौदरी जी को पगड़ी उतार लो दिये कि रही दिये आप तो हमको शला देते थे हमको पता है आप निके मन में भी पीरा है डर्द है लेकिन आप एकदम अपने निर्टा के साथ जो निर्णे है उसी मिलेते हैं नेता तो नेता लेते हैं साथ देना चाहिए लिकिन कभी कोई सला और एक स्टैंड भी लेना चाहिए कि कोई गलत नेता ना हो इससे नेता का ही नुक्सान होता इससे नेता का ही नुक्सान होगा तो इस बात की तो हमको चिंता रहेगी अबी समराज चौधरी जी क्या-क्या बोलते थे उस्पर हम नहीं जाना चाहेगे लेकिन समराज चौधरी जी के पिता भी हमारे दल में रहे है आ उनका शब्द मुख्य मंत्री जी के लिए क्या-क्या रहा है वो हम यहाँ नहीं बताना चाहते हो आपके भी दिल में है, आपके भी कान में है, आप लोगों के भी होश में है, अब पूरा भिहार, बच्चा बच्चा से पूछ लिजे, कि क्या होने जाएगा, नितीजी पे भड़ोसा है कि नहीं है, वो क्या-क्या शब्द का प्रयोग करेगी, जो हम लेना नहीं चाहते, और मोदी जी का गैरंटी तो बहुत मजबूत वाला गैरंटी है, ए मोदी जी के गैरंटी वालो, क्या मोदी जी गैरंटी लेंगे, फिट से पलतेगे कि ने पलतेगे, ज़रा बता के दिखा दो, बताएगे, मोदी जी के गैरंटी वालो, बताओ, पढ़ता ही है कि नहीं पढ़ता ही है मोदी जी का गयारंटी खेर हमको इसकी चिंता नहीं है सब्राद चौदी जी विजे शिराजी जब जहां चेर पे थे व्याकुल मत हो ये खूब जोरी है आप लोगों का कमाल का लगे रहिए लेकिन आप लोग तो क्या क्या बोलते थे अब उस पे तो आपको बठाने का ज़रोत नहीं है सब लोग जानते है कि बतवा क्या दुवारा तिवारा जो है रटा जाए कहा जाए इसका कोई मतलब नहीं